भाजपा के पूरु प्रदेश अध्यक्ष एवंसराज से विधायक जराम ठाकूर ने सीएम वीरबदर सिंग के उस बयांपर चुटकी लिए जिसमें सीएम ने कहा था कि अगर भाजपा 60 सीटे जीत गई तो ये प्रदेश को छोड़ देंगे मंडी में आयोजित पत्रकार वारता के दुरान चराम ठाकूर ने कहा कि सीएम वीरबदर सिंग के प्रदेश छोड़ने का समय नजदेखी आने वाला है भाजपा के पूर प्रदेश अध्यक्ष एवंसराज से विधायक जराम ठाकूर ने मंडी में आयोजित पत्रकार वारता के दुरान कहा कि प्रदेश में विधान सभा के जो चुनाब होने वाले हैं उसमें भाजपा प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने और कॉंग्रेस सत्ता से बाहर होने जारी है उन निका कि सीम वीरबदर सिंग पहले ही इस्तिती को भाव चुके हैं और इसलिए ही उन्होंने इस परकार का बयां दिया है जेराम ठाको ने कहा कि सीएम वीरबदर सिंग से आगरह किया है कि वे अपने बयाँ पर कायम रहें और प्रदेश को छोड़ने के लिए भी तयार रहें विधान सबा के चुराब में भात्तिय जन्ता पार्टी बहुत प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने बारे है और यह आंकरा चुंकाने वाला हो सकता है अब इबार और जो साथ की बोल रहे हैं कि बात कर द जे साथ के पार जा सकता है और वीरबदर सिंग जी कह रहे हैं कि अगर साथ का आंकरा पार कर लिया तो प्रदेश के चोड़ देंगे तो इसके बाद मुझे लगता है कि उन्हें जो बियान दिया है उस बियान की अगर वैसे तो उनकी बात को लेकर कि हम गंभीता से उनकी बात को लेते नहीं है लेकिन अगर कही यह बात तो वो त्यार रहें अब की बार ये नौवत आने वाली है कि हिमाचल परदेश में भाजपा साथ का अंकरा पार करेगी अगर उनने बात कही है तो मेरा उनसे विनम्बर निवेदन है कि वो अपने इस बियान पर काइन रहें जैराम ठाकूर निका कि सीएम वीरबदर सिंग निर्दित्व वाली कॉंग्रेस सरकार ने परदेश को पीछे ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ी उनने का कि आज परदेश की जो हालत हुई है उसके लिए परदेश सरकार की जिमेवार है चैराम ठाकुनिका की सीएम विर्वदर सिंग प्रदेश शोड़ने की बात बोलकर अपनी मनुस्तिती को पया कर रहे हैं राजिनेतिक दिश्टी से मुझे लगता कि यह उनका अंतिम चुनाब है इसके बाद जिस स्थिती में उनने प्रदेश को पहुंचाया है वासी प्रदेश में उनका जो है वो जो भोल रहे हैं कि प्रदेश छोड़ करके वो अपनी मन स्थिती को उनने गर्त किया है ऐसा मुझे लग रहा है कि वो प्रदेश छोड़ना ही चाहते है